हाई दोस्तो मैं हूँ प्रणाए और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप सबको सजेशन दूँगा कुछ बेस्ट मल्टी मीडिया स्पीकर्स पर्चेस करने के लिए जो की बजट के अंदर आएगा 3000 रुपीज के तो अगर आप भी एक नया मल्टी मीडिया स्पीकर्स पर्चेस करना चाहते हैं आपके लिए और आपका बजट है आपके पास 3000 रुपीज तो इस वीडियो को एक बर एंड तक देख लिए क्यूंकि मैं इस वीडियो के अंदर अपने सजेशन देने के साथ-साथ ये भी आप स आपको recommend कर रहा हो और उस particular product के अंदर क्या ऐसा खास है जिसके लिए आपको वो product purchase करना चाहिए तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं जल्दी से इस वीडियो को हम start करते हैं कर दो सो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सब को कुछ basic points बोल दू के सबसे पहली बात तो यह होगी कि इस वीडियो को F&D ने बिल्कुल भी sponsor नहीं किया है तो यह बात मैं आप सब को इसलिए बोल रहो क्यूंकि इस लीष्ट के अंदर दो से तीन जो speakers है वो F&D की है तो यहाँ पर आप ऐसा भी सोच सकते है कि F&D brand ने मुझे sponsor किया है या फिर पैसा बगर दिया है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है यहाँ पर मैंने personally F&D brand के दो से तीन products यहाँ पर यूज़ किया है और मुझे personally काफी जादा पसंद आया इसकी जो quality है और जो इसकी जो quality है बस वही मुझे पसंद आया तो इसलिए मैं आप सब को यहाँ पर यह F&D के जो speakers है वो recommend कर रहा हो जादा से जादा और दूसरी बात तो यह होगी कि इस list के अंदर मैंने वो सारे जो speakers है जो की non branded है या फिर नॉन ब्रेंड तो नहीं मतलब कि जीस speakers के जो product की ज इसको आप भूल जाएए तो यहाँ पर हमारे list को start करते हैं और हमारा जो budget है वो होगा basically 1000 से लेके 3000 रुपीज तक और सबसे पहले start करते हमारे 1000 रुपीज के budget category के अंदर और यहाँ पर जो एक मात्र स्पीकर मैं आप सब को recommend करूँगा वो होगा F&D का E200 तो F&D का E200 जो यह speaker है वो एक stereo speaker है अफकोर्स और यहाँ पर इसकी जो pricing है वो है Amazon इंडिया के अंदर 990 रुपीज तो आप यहाँ पर वीडियो के description में मैंने सारही speakers के link provide कर दिया है वहाँ से आप एक बाद चेक कर लीजे और यहाँ पर जो इस price range के अंदर जो इसका best value for money provide करते हैं इसलिए जो यह speaker है वो मुझे काफी ज्यादा पसंद आया तो यहाँ पर कुछ highlighting features के बारे में सारही speakers के बारे में बोलूंगा तो 3.5 mm audio jack यह सापको मिल जाएगा output की बात करें तो 3 watt की output rating है in total और यहाँ पर LED indicator light जी हाँ आपको मिल जाएगा उसके साथ आपको Bluetooth का support नहीं मिलेगा तो 1000 रुपीज के अंदर मुझे लगता है कि output wise और LED notification light भी है और LED notification लाइट और यहाँ पर Bluetooth तो नहीं लेकिन फिर भी overall मुझे लगता है कि 1000 रुपीज के अंदर यह speaker काफी अच्छा है sound quality वगर आपको अच्छा प्रवाइट कर देगा stereo speaker है 3W का है तो आप इसको check out कर सकते हैं और मुझे लगता है कि 1000 रुपीज के अंदर मैंने research किया और मुझे लगता है कि यही आपके लिए best होगा सो दोस्तों उसके बाद हमारा जो next budget category आता है उस वो होगा definitely 1500 रुपीज के आसपास और मैंने थोरा सा research किया थोरा सा नहीं मैंने actually थोरा बहुत research किया और मैंने देखा कि 1500 रुपीज के आसपास जो category है यहाँ पे कुछ अच्छे speakers नहीं है multimedia speakers तो इसलिए मैंने अपना जो budget ह है उसको थोरा से increase किया और मैं आपको भी बोलूँगा कि आपका budget को थोरा से increase किजिए और 1800 रुपीज के अंदर आपको मिल जाएगा JBL Go portable wireless Bluetooth speaker with mic JBL Go basically इसका main नाम है तो यह जो multimedia speaker है यह basically Bluetooth portable speaker है इसको आप अपने bag में या फिर शायद से pocket में भी carry हो जाएगा अगर आपका pocket क काफी बरा type का है तो definitely support हो जाएगा तो यह जो JBL branded वाला speaker है यह obviously इसके अंदर Bluetooth का support आपको मिलता है 3.5 mm jack का support मिलता है LED indicator भी मिल जाता है और जो main highlighting feature है वो यह है कि इसके अंदर आपको 3.1 watt का एक RMS output मिलता है जो कि मुझे लगता है को overall आपको एक छोटे packet में बरा धमागा इसको मिल जाएगा तो इसको जब आप प्रैक्टिकल यूज करेंगे तभी आपको जानने को मिलेगा कि इसका quality कितना बहतरीन है तो यहाँ पर एक मेरे एक दोस्त के पास यह speaker था और उसके speaker के अंदर मैंने जब इसका sound quality सुना तो इसके size wise इसका जो quality था वो ratio बहुत ही जा करेंगरी आता है हमारा तो वो है 2000 के आसपास का budget category और यहाँ पर मैं आप सब को एक मात्र speaker multimedia speaker आप सब को recommend करूंगा वो होगा again FND से और मैंने आप सब को पहले ही warning दे दिया है कि FND ने इस वीडियो को sponsor नहीं किया है तो प्लीज आप गाली मत दीजिएगा यहाँ पर FND का F210X यह model मैं आप सब को recommend करूंगा और 2000 रुपीज के अंदर यही एक मात्र ऐसा speaker है जो मैं आप सब को recommend कर पाऊंगा क्यूंकि मैंने खुद इसको purchase किया है मेरे channel के अंदर आपको इसका review मिलेगा i button में link मैं provide कर दूंगा सो basically इसके अंदर जो highlighting feature है वो यह है कि इसके अंदर आपको 2000 रुपीज के अंदर मुझे लगता है कि यह एक मात्र ऐसा speaker है जिसके अंदर आपको Bluetooth भी मिलता है 3.5 mm को audio jack मिलता है और इसके अंदर sound quality भी काफी अच्छी है सो यहाँ पर आपको 15 watt के subwoofer के साथ आपको 3 watt के दो छोटे-छोटे speakers मिलता है जो की total 6 watt के होते है और 15 watt का subwoofer और 6 watt का speaker दो speaker आपको एक बहुत ही अच्छा audio quality प्रवाइट करता है और मैंने इसको परसनली जब इसको purchase किया, use किया तो मुझे definitely इसका sound quality है वो मुझे काफी ज recommend करूँगा तो 2000 रुपीज अगर आपका budget है तो इस से बरिया Bluetooth speaker आपको इस price range के अंदर 2.1 multimedia surrounding के साथ आपको नहीं मिल सकता, सो दोस्तों यहाँ पर चलते हैं हमारे next budget category के अंदर जो कि आता है 2500 रुपीज के आसपास का budget और इस budget के अंदर भी मैंने आप सब के लिए एक मातरा speaker recommend किया हूँ और यह speaker होगा Philips के तरफ से, इसका model number है Philips MMS 2550F, सो दोस्तों यहाँ पर इस multimedia speaker के अंदर जादा मैं बात नहीं करूँगा, इसको आप Amazon पर चेक कर सकते हैं, इसकी ratings, review बगर देख सकते हैं, इसके अंदर भी आपको 3.5 mm का jack मिल जाएगा, output इसका 2500 watts है, यह PMPO output है, तो आप इसको एक बार definitely check कर लिजिए, और इसका output overall काफी अ quality का speaker आपको नहीं मिल सकता, और definitely इसके अंदर Bluetooth का support नहीं मिलता, यह मैं आप सब को पहले से ही बोल देता हो, और यहाँ पर आपको इसके अंदर LED indication, light वगरा, थोड़ा सा decoration के साथ मिल जाता है, तो यह एक advantage है इस speaker के अंदर, तो 2500 के अंदर आपको यह speaker purchase करना चाहिए, यह म हमारे last budget के अंदर, जो कि है 3000 रुपीस की budget category, उसके उपर मैं नहीं जा रहा हो, क्योंकि मुझे लगता है कि इंडिया के जो mass, जो majority होगा, वो बस 3000 से लेके 1000 के, या फि 2000 से 3000 के budget में, एक अच्छा सा multimedia speaker purchase करेंगे, तो जल्दी सा time ना waste करके बोलता हो, और यह जो 3000 रुपीस क तो इसके अंदर जो highlighting feature है, वो यह है, कि यह थोरा सा fancy design के साथ, एक थोरा सा fancy looking, एक थोरा सा बड़ा muscular, और थोरा सा आपको feel भी देगा, कि यह थोरा सा budget आपका जादा है, और इसका sound quality भी definitely बहतरीन है, इसके अंदर definitely काफी अच्छी quality की sound आपको इसके अंदर मिल जाएगी, तो rating की बात करो तो definitely 3.5 mm का audio jack मिलता है, output rating की बात करो तो 13 watts के subwoofer के साथ, आपको 12 watts के 2 छोटे-छोटे speakers देखने को मिल जाते है, जो कि total यह जो आपका speaker system है, वो आपको बना देता है 37 watts का, जो कि RMPS rating है, तो मुझे लगता है कि यह काफी killer एक rating है, और अगर आप इस speaker को purchase कर budget में, तो आपको definitely आपके पैसे से तो बहुत ही जादा value आपको यह provide करेगा, और इसके अंदर LED का जो decoration वाला light है, वो भी आपको देखने को मिल जाएगा, तो काफी अच्छा एक look आपको provide करेगा आपके house में, और इसके साथ आपको Bluetooth का support भी जी हा, definitely आपको इसके अंदर द 1000 से लेके 3000 रुपीज के budget में confused थे के कौन सा Bluetooth या फिन ब्लूटूथ मल्टिमीडिया स्पीकर आपको purchase करना चाहिए, तो आपका confusion तो definitely इस वीडियो को देखने के बाद दूर हो गया होगा, और अगर आपको मेरा महनत भी पसंद आया इस वीडियो का, और वीडियो भी जा हूँ